लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें कि लाइब कि लेज़ सकत्या क्राइब करें तार। प्राइब करें आमशत्या क्शेशा । ठीक हुन साहिश ठीक है ठीक है बैटो माल के नाने वाली है अकाउंट तेया रखना है समझे ओके साहिश हुजूर सलाब हुजूर एक अर्ज है हुजूर आखे राज या अंदार से गुफ्त को क्या है हुजूर कहने के नहीं देखने की बात है अच्छा फर देखे हजूर आपके लिए तउफ़ा लाया हूं किस खुशी में हजूर आपके खुशी मेरी खुशी है हजूर समझे आपके लिए एक फुल जड़ी लाया हूं फुल जड़ी जी कच्चनार की कली एक नमबर चीज है सरकार बिल्कुल उचूती वो देखिये ना अपनी बवीचे में काम करती है मैंने सोचा इस खूबसूरत पहाड़ी अलाके में आशा जैसी मामूली छोकरी कहां तक हमारे साब का मन बैला सकती है इसलिए ये नहीं चडिया पटालाया हूँ पर तुमें इनाम मिनना चाहिए है सब्सक्राइब है के तौर तरीके आपके वफादार नौकर की इस तरह पढ़ाई करने का इने क्या हाक है मालकिन आपको इसका फैसला करना ही होगा अच्छा आम मेरे साथ कि अच्छा माफ करना बहन में सर्मिंदा हूँ लो लो बहन खुसरो मालकिन यही है वो लड़की नहीं मैंने दिर की नूर है न सर आपकी पीपीछे यह खेल के ला जा रहा है मालकिन नमस्ते नमस्ते कौन है आप जी मैं हूँ आश्या आपके मैनेजर की बेहन आप मिस्टर सिंग की बेहन है मिस्टर सिंग आपके मैनेजर तो मेरे भाईया है मेरे मानवता मानव मानवता ने अपना नाम तक बदल डाला शायद वो अपनी पिछली जिंदगी के साथ वो अपना नाम भी भूल जाना चाहते है मैं कुछ समझी नहीं जमाने ने उन पर बहुत जुल्म किया है दी दी लेकिन मेरे भाईया ने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया कभी कोई अन्याय नहीं किया जहां तक हो सका साथ की मदद की बड़ी सुनी सुनी सी है उनकी जिंदगी बहुत अकेले हैं कर दो दे कि बन्याओ कर दोफर कर दोफर कर दो कर दो बहुत प्रम बमस्टोर प्राद कर दो चल लकेला चल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला चल लकेला चल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला हजारों मील लंबे रास्ते तुझको बुलाते यहां दुख़े सहने के वास्ते तुझको बुलाते है कौन सवा इंसान यहां पर जिसने दुखना जेला चल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला चल लकेला चल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला तेरा कोई साथ ना दे तो तो खुद से प्रीत जोड ले बिच्छोना घर्ची को करके अरे आकाश ओढ़ ले यहां पूरा खेल अभी जीवन का तुने कहां है केला जल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला चल लकेला चल लकेला चल लकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल लकेला सारा दिन तुम कहा थे? एक जरूरी काम से बाहर गया था यह तुम्हे हो क्या गया है? सुना है तुमने सादार को बहत मारा? हाँ, वो जलील खरीब लड़की की इज़त लूटने की कोशिश कर रहा था यहां तक कि उसने तेरे नाम पर भी कीचर उचलने की कोशिश की मैं जानती हूं लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरी बदकिस्मति के तूफान में घर कर तू बदनाम हो जाए आशा, तू कलकत्तर वापस चली जा भाई और बहन करिष्टा, गंगा की तरह पवित्र होता है किसी के कहने से गंगा पवित्र हो जाती है क्या? हाँ, अन्टोनी और सर्दार आये थे मालकी ने तुम्हें बुला भेजा है मगर मैं न तो प्रोग्रेस रिपोर्ट भेज दी है अन्टोनी और सर्दार? अच्छा तो मिसिस सेन मुझे सर्दार और अन्टोनी के सामने जलीर करना चाहती है मैं ये नौकी छोड़ दूँगा मानवता सुनना मानवता मालकीन, मुझे तो डर है सारे काम करने वाले कहीं बिगड़ ना जाएं आज कल तो सीजन का मौका है एक दिन भी काम बंद रहा तो हमें सक्त नुक्सान होगा आपने देख तो लिया है सिंग साब कितना बुरा शुलुक करते हैं कौन है? मोहन सिंग है प्लीज कम इन मालकीन अच्छा तो आब हम चले गुद इवनिंग गुद इवनिंग बैची प्लीज बीसिटेट इम सारी ठेक के जी से बताईए कैसे हैं आप I have sent my Progress Report हां आपकी भेजवी Progress Report मुझे मिल गई है लेकिन आपकी रिपोर्ट और सर्दार की रिपोर्ट आपस में मिलती नहीं और मुझे पुरा इक्रीम था के दोनों रिपोर्स में फरग जरूर होगा Just what do you mean Mr. Sen अगर तुम्हें ये नौकरी नहीं करनी है तो इसमें सोचने की क्या बात है मैं तुम्हारे लिए इससे भी अच्छी नौकरी अरेंज कर सकती हूं हमारे घर एक करोड़ पती आ रहे हैं पिताजी में उनके स्वागत में पार्टी की है चलो मेरे साथ तुम तु जानती है मुझे ये पार्टी और ये इस तो सटी कुसन नहीं है अब तुम जाओ कॉलिज के जमाने से देखती आ रही हूं हर बात में जिद करते हूं मैं जमीन की केछती हूं तुम आशमान की समझते हो मुझे पर गुस्ता करना बेकार है तुमहरे प्यार का अपमान तु संधिया नी किया है मुझे वो अपमान तुम्हारी इस ऐसान से कही ज्यादा पसंद है संधिया मेरी जिंद्गी है मेरा पहला और आखरी प्यार लेकिन तुम से तो कभी कुछ नहीं मांगा तर रिटा ना तुमारी हमदर्थी और ना तुमारा प्यार सुनो मानू एक जमाना था जब शायद मैं तुम्हें चाहती थी अर अब? अब सिर्फ दया आती है तुम पर दया तुमने तुमने तो इतनी भी महरबानी नहीं की जो पूछ ले थे के मैं यहां आई क्यूं थी? अच्छा, तो और भी कुछ कहना है? सुन सकोगे? है इतनी हुम्मत? तो सुनो, जिस संध्या के लिए तुम देवदास बने घूमते हो वही संध्या अब किसी और की होने जा रही है तुम्हारी ममी में संध्या की शाडी का इंविटेशन काड भी मुझे भी जागा ये लो, डेख लो, पढ़ लो अपने आखों से जब इतना कश्ट करके तुम यहां आई हो, तो पढ़ कर सुना भी दो डरूमत, मेरे भाहिया तुक से ऐसे के पत्थर बन गए, पत्थर सेंटिमेंटल, फूल गुद्भाय मैं प्रैक्टिक असिस्टम आशा, आप तु मुझे कुछ नहीं पोगे जा, खाना कर दो सोज आशा बहिया, यह तुम किस तबाहिते तुले हो, चलो चलो कर खाना खालो आशा, तुम मुझे बिल्कुर के ला चुदे, बिल्कुर के ला उत्तल दक्षन पूरब पश्चन उत्तर दक्षन, पूरब पश्चन जिधर भी देखूं मैं अंध का अंध का अंधेरे में जो बैठे हैं नजर उन पर भी कुछ डालो अंधेरे में जो बैठे हैं नजर उन पर भी कुछ डालो अरे ओ राशनी वालो बुरे इतने नहीं हैं हम जरा देखो हमें भालो अरे ओ राशनी वालो कफन से ढाक कर बैठे हैं हम सपनों की लाशनी वालो को जो किसमत ने दिखाए देखते हैं उन तमाशों को कफन से ढाक कर बैठे हैं हम सपनों की लाशों को किसमत ने दिखाए देखते हैं उन तमाशों को हमें नफरत से मत देखो जरा हम पर रहम खालो अरे ओ राशनी वालो अंधेरे में जो बैठे हैं नजर उन पर भी कुछ डालो अरे ओ राशनी वालो हमारे वालो हमारे भी थे कुछ साहती हमारे भी थे कुछ सपने सभी वह राह में छोटे वो सब रूते जो थे अपने सभी वो राह में छूटे वो सब रूठे जो थे अपने जो रोते हैं कई दिन से जरा उनको भी समझा लो अरे ओ राशनी वालो अंधेरे में जो बैठे हैं नजर उन पर भी कुछ डालो अरे ओ राशनी वालो इतनी दूर की खड़ी हो आशा मेरे पास आप दहन एक बार फिर मेरे आंसु पहुचते हैं माँ मन आप आप इतने राग गए पतानी तुमारी दर्दभरी आवाज में कैसी पुकार थी यो मुझे यहां ले आई टुम्हें जफिद देखते हूं ऐसा लगता है तुम्हारी सूर्त जानी पैचानीसी आख्र आपको क्या चाहिए सिर्फ तुम्हें जाना चाहती हो बताओ तुम्हें का परिशान क्यों रहती हो तुम्हें क्या डुख है मेरे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं मानव नहीं क्या तुम मेरे सामने भी पियोगे पीना मैने तो कभी सोचाए नहीं था से छोगा भी मैं जानता हूँ यह वह जाहर है जो मुझे छुलस देगा फिर भी पीता हूँ फिर क्यों पीते हो मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए मैं तुम्हें कभी नहीं पिरे दूँगी तुम आइंदा कभी नहीं पियोगी मैं तुम्हें कभी नहीं पिरे दूँगी मैं तुम्हें कभी नहीं पिरे दूँगी मैसर सेम मेरी मा बेटी किसी तरह कहा करती थी तुम्हारी माँ हाँ, मेरी माँ क्या कहा करती थी? बोलो किससे कहा करती थी? बोलो मेरे पिता जी से ठीक इसी तरह बड़ी दुख बड़ी है मेरी कहानी में से सेन आज मजे सब कुछ कहो The story of my frustration मेरे पिता राजगंज के जमिंदार थे उनकी आँखों में अपनी प्रजाई की भलाई का एक सपना था सपना था जीवन प्रभात का आज मेरे सब याद आ रहा है ना पिता हुआ जीवन जीवन की वो सांच मेरी माँ मेरे बाबू आज से बारा साल पहले की बात है उस दिन दसेरा था उस दिन मेरी दसी संगेरा भी थी चार उतरफ खुश्या मनाई जा रही थी क्योड़े खुश्बू लगाएगा लगाएगा खुश्या अच्छा मनू बढ़ा बढ़ा होकर क्या बनेगा बढ़ा होकर आप जैसा बनूगा नहीं बेटे नहीं मुझ चैसा नहीं अपनी मा चैसा बनना महाल हाँ हाँ बनो मेरे चैसे और जिंदगी भर दुख के आग में चलते रहो छे सुमधे छे वोई भी माप्ट बच्चे को इस तरह नहीं गोशती और और वो भी आज की दिन जी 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 यहां क्या कर रहे हैं देख तो रही हो आपने अज तक जो कुछ किया मैं सब चानती हूँ आपका नया फैसला भी सुन चुकी हूँ लेकिन लेकिन हरचित की हद हो दी है हद हाँ हर चीज की हद जरूर होती है लेकिन दिल और शराब इन दोनों की कोई हद नहीं कोई हद नहीं और भी एक चीज है जिसके हद नहीं होती जानती हो समद किसकी बद नसीबी की खासकर मुझ जैसे इंसान की बद नसीबी की बड़ी बड़ी बाते मत किया कीजी यह घर मेरा है यह की इज़त और पवित्रता में कभी नश्ट नहीं होने दूग इज़त पवित्रता शायद ही कर रही हो तुम्हारे इस घर की इस तद पर खरार रखने के लिए ही न मैने आज तक इस महल में कोई महफिल नहीं सजाए लेकिन क्या करूँ आज मेरे दोस्तों ने मुझे मुझे मुफलिस समझ कर अपने खर्स से एक नर्ते की को मेरे नाच महल में बुलाया मेरी बतनसीबी तो देखो मुझे अपने ही नाच महल में आज अपने ही दोस्त कम महमान बनकर चाना पड़ेगा तो पिर जाएए ना, इंतजार किसका है इंतजार? इंतजार शायद मौत का है इस तरह पीने से मौत में बाकी क्या रहे जाएगा सुमती, मोटल दे दो जोड़ दे जोड़ दे सुमती, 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 मुझे सुमती की कोशिश करो सुमती मैं इसकी गहराईयों, मैं अपने तमाम गम अगनी नाकारियों को डूबो ले ना चाहता हूँ इसे चेंक आप मेरी जिंदी के ना चीड़ो दे दो सुमती, मुझे गम गलत करने का सहारा दे दो यह गम गलत करने का सहारा दे बरबादी है, बरबादी मैं आपको नहीं पीने दूझे, कभी नहीं पीने दूझे, कभी नहीं पीने दूझे पालेना सुमती, कुछ आँसु बाहर लेना सुनिये, बापू, सुनिये, बापू रूप नगर के कुवरी तर से, रूप नगर के कुवरी तर से राजा पित निफा, अकली हूँ मैं पिया आँ रूप की धूप में मैं जलू सिया रूप की धूप में मैं जलू सिया कर दे प्यार की शीतल छेया रूप की धूप में मैं जलू सिया कर दे प्यार की शीतल छेया अब मत और जला अकली हूँ मैं पिया पाल स्था प्याव प्याब प्याब स्था जैब बाद कर दो कर दो मूप पाल मूप स्था बस करो बहन, बस करो ये लो बहन, इस वक्त इसके सिवा तुमें देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है इतने बड़ी इज़त मुझे किसी नहीं दी आपने मुझे बहन कहा, यही मेरे लिए सब कुछ है इसे अपने भाई का तुफ़ा समझका रख लो रख लो, रख लो खुदा आपका मर्तबा और बुलंद करे खुश रहो बहन, खुश रहो मेरे पिताजी का दिल पुरवजु द्वारा प्रजा पर किये गए अतिचार के बोच से दबा हुआ था अवेले की शान और शाकत उनके दिल पर दर्द बंकर चा जाती थी और वो अपने घम को दुबो देते थी सराब में चराबो का लगा मेला ये जहा की खुब सूरत है मगर वो राशने है कहां मुझे जिसकी जरूरत है शबे विसाल है गुल कर दो इंच रावों को खुशी की बजन में क्या काम जलने वानों का मजलुम विसानों की आहे पत्थर बनकर मेरी आकमा को पीस्ती रखी है पीस्ती रखी है मुझे मेरे मानग को मुक्ति दो मुझे मेरे मानग को मुक्ति दो मानग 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 पापू आप रो क्यों रहे हैं मैं? मैं को रो रहा हूं? तो यह आसू इतनी रात वी तो अभी तक सोया नहीं चल जा, जा सोजा सोजा तुम्हारे पिताजी कहाएं? उन्चे कहो हीरालाल बाबू आएं अभी बुलाता हूं बापू, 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 बापू सर्वमंगलमंगले शिवे सरवार्थ साधिके शरन्ले त्रम्बके गोरी नारायनी नमस्तु ते नमस्कार, नमस्कार हिरालाल जी, आप आ गए हैं? मैं तो सिर्फ कोर्ट का आर्डर लाया हूं, मजबूरा ना पड़ा जाने के मुझे मकान आज ही खाली करना पड़ेगा वाह, कितने भले आदमे हैं आप, आज पूजा की दिन कब्दा लेने आ हैं मैं तो सिर्फ अदालत का हुक्म लाया हूं खानूनन जो चीज अब मेरी हो चुकी है, क्या मैं उस पर कब्दा नहीं कर सकता? बेशक कर सकते हैं, लेकिन जरावी तो शर्म की होती, आज के दिन गिरे से गिरा आदमी भी ऐसा नहीं कर सकता गोसा नहीं करते ना आज जी, जाईए, उपर मानव के ले जाईए जाओ बेटे आप खड़े क्यों है, तशिप रखिए, बैठे बैठे, बैठे ना, बस मुझे पांस दस मेर की महलत दीजिए, मैं भी आज़र होता हूँ सुनिए, हिरा लाल जी से कहकर, पुझा की चार दिन तो यहां रह लेने दीजिए जैसी बाते कर रही हो, वो जान बूच कर आज के दिन आये हैं, सुमते, एकाम में देद नहीं करनी चाहिए मा, मुझे शक्ति दो मा, शक्ति दो बाउरानी, बाउरानी क्या हुआ सर्वनाश हो गया, किसी ने जूटी वाते कहकर, गाउवालों को माली के खिलाब भड़का दिया है क्या कह रहे हैं आप सही अर्थ कर रहा हूँ, मा, सही अर्थ कर रहा हूँ लोगों का ख्याल या है कि जमीदार साहब बहुत से पैसे बठोर कर यहां से भाग रहे हैं लोग पागल जैसे हो रहे हैं शायद खुन खराबी की नौबत ना आ जाए हे भगवान जमीदार साहब, हम यहां भूके मर रहे हैं और आप यहां ढोंग रहे हैं क्या समझ रखा है आपने क्या बात है भई विदा होते वक्त क्या यही पाना बाकी था तुमसे देने और पाने का हिसाब आपने कैसे लगा लिया इन लोगों के जिस्म से कपड़ा और पेट से रोटी तक तो छीन ली आपने अभी कुछ और पाना बाकी है क्या जिमिदार साहब यह वेली जो आपने एक लाख रुपए में हिरा लाल के हाथ बेची है इस हवेली की एक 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 एंट में इन लोगों का खून और पसीना मिला हुआ है इस हवेली पर अकेले आपका नहीं इन लोगों का भी हक है गाउवालों का हक है लगता है आप लोगों को सारी ख़बर मिल चुकी है लेकिन यह ख़बर दी किसले है हिरालाग है है जाओ हिरालाग गवराईए नहीं आईए आईए तश्रीफ लाईए मेरे पिटाजी ने यह हवेली आपके पास कितने मतलव साब कितने में गिर्वी रखी थी कितने में आइब जी referencing अप्तर प स्वेठी कहले हैं हा याला कहिए हाँ पचीस हजार रुपों में ये हवेली गिर्वी रखी गई थी दस बरस में आपने इतना सूद चोड़ लिया है कि जिसका अदा करने मेरे लिए नमुम्किन हो गया है और मेरी मजबूरी से नाजाइस फैदा उठाते हुए इन महाशाय ने इतनी बड़ी हवेली कबजा करने के लिए अदालत से हुक्म नामा भी हासल कर लिया मैं पूछता हूँ तुमने इतना बड़ा जूट गावालों से क्यों कहा कि मैंने यह हवेली एक लात रुपय में बेची है बोलो जराब दो जवाब आप नहीं दे सकते जवाब मैं इन सबको देता हूँ देखो देखो देख लो क्या ले जा रहा हूँ मा मा हम बहुत शर्मिंदा हैं जमीदार साहब बहुत शर्मिंदा हैं नहीं भाई शर्म तो मेरे लिए है मेरे पुर्खों के जुल्मों का पैश्चत तो मेरे बहते हुए खून से होना चाहिए था आप लोग आप लोग सच पुछ महान हैं जो मेरी जान बख्ष दी ये ये शायद तुम्हारे ही पुन्य कफल है चलो सुमती चलो भाईयो मैं जा रहा हूँ मैं पापी जा रहा हूँ अपनी जन भूमी छोड़कर अपने साब ले जा रहा हूँ अपने आँसी नहीं जमीदार साथ नहीं ऐसा नहीं हो सकता हम आपको सब कुछ दे दे सकते हैं सब आप ही लोग तो बरसों से सब कुछ देते आए हैं, लेकिन आज जाते वक्त उसमें से थोड़ा बहुत वापस करने का मौका सरकार ने मुझे दे दिया, मुझे सरकार से जमीदारी का मौफ़ा एक लाख रुपया मिला, जिसमें से पांच हजार रुपय मैंने दिये अपने न अब बे हजार रुपय का एक दान पफ्र लिख दिया, इसे समालिये, ईश्वर आप सब की फलाई करें, मैं चलता हूँ मुझे जाना ही होगा, मुझे तलाश है एक नहीं रौष्णी की, एक नहीं जीवन प्रभाद की, अरे, ये क्या, आपके आखों में आसू, कोई यात्रा शुरु करें, तो रोती नहीं, क्या आप मुझे आश्रवात नहीं देंगे, खुदा आपकी सारी तमन नाये पूरी क आपका खुदा और हमारा भगवान है बड़ा मेरवान, जिन्होंने मुझे इतनी चल्दी मुखती दे दे हायो, मेरी अधूरी पूजा पूरी कर देना अरे, तुम बजाते क्यों नहीं, बजाओ, बजाओ न, बजाओ बजाओ, बजाओ क्यों बपू, और कितनी दूर चलना है, ठक्या, आप मेरी कोट में आ, नहीं बपू, मैं चल सकता हूँ, चल सकेगा, जी हाँ, शाबभाश, क्यों सुमती, तकलीफ हो रही है क्या, अपने लिए नहीं, आप के लिए, मानों के लिए, हे राम, क्या दीन थे और अब क्या दे सुन्दर, हाँ दादा, कैसे हो, ठीक हूं दादा, मैंने हिलाल की कमिनिबन की बाते सुनी, मैं तो आप इसे मिलने जा रहा था, उचसे, हाँ दादा, आपने एक घर छोड़ा, चलिए दूसरे घर में, चलिए, सुन्दरलाल, भाभी, आप मेरी कुठिया पवित्र करें नह अपने बीते दिनों को भूल कर, पिता जी ने साधारन लोगों की तरह जी कर, अपनी हिम्मत से तरक्की करने का पैसला कर लिया, आखों में नया सपना, और मन में नए जीवन की अभी लाशा लेकर, वो कलकित्य की ओर चल पड़े, आप की जिफित्य, आप की जानता था कि जीवन का पात इतना कठिन होता है, अभी तक कुल जानता था जानता है, तुम कुछ दिन और सबर करो, मेरा प्यार सुईकार करना क्यों भावी, दादा का खत है क्या, क्या लिखा है वही जो दो महने से लिखते आ रहे हैं कुछ दिन और सबर करो, कोई धंक काम नहीं मिला अब और कहां तक रहा देखो सुन्दर भीया, मैं आज हे कलकत्य चली जाओंगे भावी, क्या दादा ने अपने पता लिखा है पता तो कभी लिखते ही नहीं कि कहीं मैं महाना पहुँच जाओं मैं रुख भी नहीं सकती भावी, भावी, तो फिर मैं भी आपके साथ चलता हूँ नहीं सुन्दर भीया, कलकत्य में मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी वहाँ मेरे एक रिष्टेदार है, मैं उन्हीं के पास ठेरूँ लेकिन दीदी, राधा, तुम रुकावट न डालो तुम भी तो एक मा हो, मा की जिम्मेदारी समझती हो चलो बेटी हरी बाबु है, हरी बाबु यहीं रहते हैं न वो तो तीन साल हुए चले गए जमीदार घराने की राजरानी अपने बेटे के साथ धूर भरी राहों पर आखड़ी हुए सिर्फ इसी आशा में दरदर घूंती रही कि शायद शायद मेरे बापों मिल जाए अगर किसमत को कुछ और ही मन्जूर था हम फूके प्यास एक कलकती की राहों पर भटकने लगें और फिर एक दिन कर्णार में करो कि करो कि अब रची फीए रोची ono आँ और बादा आव आहनान किति olurत पाय दोथिए यस बैस इनchnेर मेट सब्सक्राय चिंक हाना रिखो इस लडगे न सारा पाना इंता है कौई बात नहीं हो है कौन तुम किसके साथ आ हो प्रस्list करें मैं मैंट करें तरह मैं मैं क्या करने अच-छा पir pee toys दा भून ए चॉर refusing बन схतka हुद आप लेकिन कीजिए मैं पुलिस के हाथ मेंogeneous आप मत दीजिये मैं चोर नहीं मैं ने चोरी नहीं की मैं चोरी नहीं हुआ चल पुलिस में देता हू क्यों तुम को मैं गड़ बड़ कर रहे हो देखे न खा भी रहा है चोरा भी रहा है ना जाने कॉनल तुम बहुत ज्यादा बाते करने लग गए हो अगर आज के दिन एक बच्चे ने थोड़ा खाना खा लिया तो क्या हुआ क्यों बेठा तुम किसके लिए खाना ले जा रहे थे अपने बूब की मा के लिए दो रोज से खाना नहीं खाई तो तेरे माने तुझे यहां भेजा है नहीं नहीं माँ को यह नहीं आई है तूमार को यहां बीलाएं लेता हम यही है मेरे दुरबाकी की कहानी आपका उपकार जीवन भर नहीं भूलोंगी मानो, प्रणाम कर बेटे अच्छा मैं चलो, आप कह क्या रही है कलकत्ता आपके लिए बिलकुल नजाना है इस मासूम बच्चे को लेकर आप कहा रात को जाएंगी आप शेही रह जाएगे न अनु ठीकी कह रही है, आप यही रह जाएगे हमारे पास भगवान का दिया बहुत कुछ है लेकिन भोगने वाले ने आज हमारी शादी की आठवी साल गिरा है इस शुब दिन पर जब आप यहां आई गई थो आपको जाने नहीं दूँगा आप मेरी बड़ी बहन बनकर यही रहेंगे आज से हमारे इस छोटे से संसार की सारी जिम्मेदारी आप पर है हाँ दीजी, आप बिल्कुल चिंता न कीजी मैं कल ही मानुप को स्कूल में भर्ती कराय देता हूँ क्यों बेटा, स्कूल जाये करेगा ना? आज से इसकी सारी जिम्मेदारी हम पर है आज के दिन आप हमें आशिरवाद दीजी आशिरवाद? जी आज किसी को आशिरवाद देने काथिकार मुझे नहीं फिर भी मैं भबाद से प्रार्थना करती हूँ तुम दोनों सुखे रहो तुम सही मानों में एक दूसरे के जीवन साथी हूँ मंगल में तुम्हारा मंगल करे बिटा आओ मेरे पास आओ मैं कौन हूँ तुम्हारी? बोलो बिटे कौन है आप? मैं तुम्हारी एक कौन मा हूँ मा? मा? हाँ बेटी मामुनी आज से तुम्हेने मामुनी कहकर पुकारना मामुनी? हाँ मामुनी? हाँ बेटा मैं तेरी मामुनी हूँ हाँ प्यारे बेटे मानों मैं तुम्हारे बापो को खोजने जा रही हूँ तुम अपने मामुनी को बहुत प्यार किया करना तुम्हारी बदनसीब मा अरे, वो क्यों रही हो मा? चला मामा, हम लोग चले तैसे भी हो, पापो को डौन निकाले चलेंगे बेटा, जुरूर चलेंगे इतना दुख सहने के बाद ये एक आशरे मिला है कम से कम एक रात तो चैन की नेन सोले देख, तेरी सूरत कैसे निकलाई नहीं मा, ऐरे, नहीं रहाँगा मानो, तुम मांता क्यों नहीं तेरा चुख دेखर मेरा कलेज मेरा फटा जाता चैसे तुनेहीं समझता मैं थुक से बहे दुक्री नहीं होता यहीं तो तुम कही दिल से बुक्टी इसलिए तो मैंने खाना चुराया था मैं तुम्हें प्यार नहीं करता जो मैं तुम्हें से सौंगा नहीं यह ले जहाँ मान आओ मुझे गलत में समझ बेटे रो मत चुपोजा मेरे लाग मैं जानती हूं तुम उसे कितना प्यार करता है इसलिए तो कह रहे हूं मेरे नाथ इसलिए कह रहे हूं अपनी मा के तिसमत पर मेरे बेटे तू मत रो अपनी मा के तिसमत पर मेरे बेटे तू मत रो मैं तो काटों में जिलूंगे जा तू पूलों पर सो अपनी मा के तिसमत पर तू ही मेरे दिन का सूरज तू ही मेरे रात का चंदा एक दिन तो देगा तू ही मेरे अम्त समय में कंदा मेरा देखके उजडा जीवन तू आज दुखी मत हो मैं तो काटों में जिलूंगे जा तू पूलों पर सो अपनी मा के तिसमत पर असने की दिन है तेरे रोने से तेरा क्या नाता हसने की ये दिन है तेरे रोने से तेरा क्या नाता रोने के लिए तो बेटा जनमी है जगत में माता मेरे लाने आंसो दे दे अपनी दुखिया मां को मैं तो काटों में जिलूंगे जा तू फूलों पर सो अपनी मां की किसमत पर मेरे बेटे तू मत रो मैं तो काटों में जिलूंगे जा तू फूलों पर सो अपनी मां की किसमत पर मां हमें मां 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 मा... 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 मुझे, मा की, नैंकेज का जाना... मा की, मिलना गई... Abii, भापी, जानओे executive, eee... жизни लेक जाएगी,หुपी ने दूनने कही है ... vem जाएगी, ममने जाना। आपी मा कारीया... मेरी मा किस तरह अपने सीने पर पत्थर रखकर मुझे मामुनी के पास छोड़कर मुझसे अलग हो गई वो चाहती थी मेरी भलाई अच्छी तालिम पाकर में एक अच्छा इंसान गम सकने गई मुझे पाकर बेहुलाद मामुनी ने अपना सारा प्यार सारी ममता मुझे लुटा दी मामुनी का प्यार पाकर मैं अपना हम तो भूल गया मगर फूल न सका मेरी अभागन मा को फूल न सका मेरे बाबू को फिर भी मामुनी की आशा और अपनी मा के सपने को पूरा करने के लिए मैंने मन ही मन में निश्चे कर लिया कि मैं एक अच्छा इंसान बनूगा मानो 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 उठ बेटे उठ जरा क्यो अधीरत को परेशन कर जिए मामुनी मैं जिए अधीरत में यादा दिन होने को आया है उठ उठ ज़रा बात करने उठ तो सुब़-सुब़ एक आंग दिखा दी न ना जाने सारा दिल कैसा बीते गा यह बबाबा यह रो दोनो, अब तुदे में अच्छा बीटेगा ना, बोले मामनी, देखात क्या है, तुझे अब भी हॉड़ा स्टेशन जाना होगा, हॉड़ा स्टेशन? भाद रे भाद, मानो, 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 वो और तभी है, आज संदे आ रही है, उसे जाकर लिया, देख मेरे अंकल की तब यह तच्छी नहीं है, सब 8 बच्चो के और 9 बजे गारी पहुंच जाती है, लेकिन यह संदे आने क्या बला, बला नहीं रही है, विश्टा में मेरी भाद जी है, और गाउं से यहां पन्ने आ रही है, गाउं की लड़की पहेगी कॉलेज में, और मामनी, इस लड़की बढ़की के चक्कत में मैं नहीं आ रहा हूं, तुम इस चली जाओ, देखो पेते, मैं कैसे जाओंगी, मिर्जा छुटी पर है, गाड़ी कौन चलाएगा, अगर इन महला समीत है कि बेकार कामों को छोड़कर तुम गाड़ी चलाना सीख लेती, तो अच्छा बाबा, मैं दूर निकालूंगा, चलाएगा, लगी के नाम क्या था, संधिया बाबा, संधिया, संधिया, मुझे से बेका वक्त, छोड़का साम करवाने की कितना नकार चलाएगा, चल, मानू, जल्दी कर, बहुत देर कर दी तुने, मामनी, कर दीना जैब खाली, बहर दीन मैं सॉले दोस्तों की जेदे, उन बिचारों की देखबाल कौन करेगा, अच्छा करता है, ले, फिर से भर गई तरी पॉकेट, इसलिए तो लोग कहते हैं कि तुम मेरी देवी मा हो, मैं स्वीट, स्वीट, स्वीट मा होनी, ले, अब क्या हुआ, लड़की का नाम जिए, नौबिच और प्लैट्फर्म नमर। बवा में मालूं करनूंगा, हाहा, अब को, आट्राय नहीं, और सुन. नाश्ट्राइ में ही करना, तुझे मेरी कर दो. ये स्वीट भाग, नास्ता करूं के ये स्वीट, स्वीट माहिए, नाश्ता करूं जड़की कर दो, मैं कि अपिए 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 आपके साथ कोई संधिया नाम की लड़की है रंद्या जी रंद्या देख तुझे कोई मिलने आया है रंद्या को जो देखा तो बस देखता ही रह गया उसकी सूरत मेरी खोई हुई मा की हरकी सी परचाई थी आप अंकल आनिवादी थे ना अंकल की तबियत हराब है मामुनी में मुझे बेजा है मैं हूँ मानव मैं आपके बारे में सुन चुकी हूँ अच्छा आईए आपका सामान हमाल इधर आओ ये है मेरा सामान ये और ये मुझे आज भी याद है वो दिन जब मुझे और मेरी मा को यहां आस्रा मिला था और मेरे सुक के लिए मा मुझे यहां छोड़कर चली गई थी मामुनी इसी दिन को मेरा जनम दिन मानकर बड़े धूमदाम से मनाया करती थी चारों तरफ खुश्यों के अंबार लगा दे थी मेरे जनम दिन के फूलों के बहार में हमेशा की तरह उस दुन बे दर्द बनकर मेरे आँखों के सामने आख़डी हुई थी मेरी मा की भूख से बिलगती हुई सूरत जनम दिन मुबारख हो शुक्रिया आप में यहां आने के तकलिफ क्यों की मैंने सोचा मेरा यह मामूली सा उपहार कहीं कीमती उपहार में दबकी खोने जाए इसलिए यहां लिया आई क्या यह उपहार आपको पसंद नहीं यह क्या कह रही है आप यह फूल तो मेरे लिए सबसे कीमती उपहार है क्या आप मेरे एक छोटे से सवाल का जवाब देंगे सवाल? कैसा सवाल? स्टेशन पर जब आप से पहली बार मुलाकात हुई तब से मैं महसुस कर रही हूँ कि आप मुझे एक अजीब मुझरों से देखते रहते हैं ऐसा क्यों? कितने उदास दिन कितनी सुनी राते आँखों में आशो लिए जिस सुरत की तलाश में था अगर उस सुरत की परच्छा मेरे सामने आ भी जाए तो क्या हमें उसे जी बर के देखू भी ना? कौन है वो? कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिनका जवाब दिया नहीं जा सकता लेकिन मैंने तो सिर्फ आप से एक ही सवाल किया है एक से कहीं हो जाते हैं और फिर मैं आपके सामने जूट नहीं कह सकता क्यों? क्या लगती हो मैं आपकी? आप मेरे? अरे? क्या बाते हो रही हैं तुम दोनों में? तेरे हाथ में ये फूल कैसे मानू? मैंने दिये हैं अंकी बहुत खुबसूरत है अच्छा चलो जल्दी करो हलो मानू हलो रीटा मुबारक क्यों आशा आप फुरसत में लिए जनम दिन मुबारक हूँ शुक्रिया खाम हो खाम पैसे क्यों बरबाद किया है? अरे ये तुम्मारे बलगी चुक्ये हैं पसंदा है? जीवन आशा बहुत बढ़ी हो चुक्या बस अब जल्दी से इसके शादी कर दे क्या हुआ? हम लगों कहाला तुमसे चुपी नहीं मानू फिकर मत कर, मैं जी हूँ चलो आओ मेरे साथ मैंने हैपी रिटन्स अब देग जरा हाथ बताना आँ फेक दो ना इन घटिया फूलों को कभी कभी हिरे भी फूलों को सामने खठया नजर आते हैं जीटा नहीं मानू, यह लोग जज़बाट लेकर नहीं आते यह आते हैं फिर्फ अपनी जरूरत के लिए जरूरत किस्की नहीं होती है लेकिन खरीब इनसान जरूरत के लिए अपना इमान कभी नहीं बेशता गरीब लोग अपनी जरूरत के लिए इमान तो क्या बच्चे तक बेश डालते हैं तुम्हें क्या मालूम इनसान किस तरह अपने दिल पर बत्तर रखकर अपनी अउला से अलग होते हैं उसकी मश्पुरी तुम क्या समझो ये लो मैं इसके काबिल नहीं अरे अरे तुम दोनों में ऐसे सीरिस बाते क्या हो रही है हर मामुली बात को सीरिस बनाना इनकी आदत है आंटी ओहो मैं तेरा क्या करूं मानू आज ये सारा इंतजम तेरे लिए हुआ है आज तो अपना मूठ सीक रखना मदन ए परता चलो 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 इसे गाने के लिए बोलो ये ऐसे नहीं मानने वाला चलो इसे पकड कर ले चलो मामुली मैं नहीं गासपूंगा प्लीज आज तुझे हो क्या क्या है तू ऐसी जिद क्यों कर रहा है माजी आती हूँ अरे संद्या तू ही इसे कहना शाहिद तेरी बात मान जाए जब सभी कह रहे हैं तो सुना दीजी न ही काना आप भी कह रही हैं हाथ चोड़कर लेकिन क्या गाउं कुछ भी नया पुराना जो भी यादा है आपके जनम दिन पर नया पुराना मेरे जनम दिन पर हाँ हाँ चराहूं का लगा मेला ये जहां की खुबसूरत है मगर वो राशनी है कहां मुझे जिसकी जरूरत है ये खुशी लेके मैं क्या करूं मेरी है अब तलक रात काली ये खुशी लेके मैं क्या करूं मेरी है अब तलक रात काली जगमगाते दियो मत जलो मुझे से रूठी है मेरी दिवाली ये खुशी लेके मैं क्या करूं मेरी है अब तलक रात काली जिन से राशन थी ये रिंदगी वो उजाले कहीं चल दिये जिन से राशन थी ये रिंदगी वो उजाले कहीं चल दिये राशनी मेरे आकाश को देने वाले कहीं चल दिये चल दिये है मेरे देवता दिल का मंदिल पड़ा आज खाली जगमगाते दियो मत जलो मुझसे रूठी है मेरी दिवाली ये खुशी लेके मैं क्या करूं मेरी है अब तलक रात काली मैं जितना आज हूँ उतना ना था यो दास कभी चले गए वो बड़ी रूर जो थे पास कभी अनाथ कर गए मुझको बिसारने वाले बिना बताए अचानक सिधारने वाले कहां हो है मेरी बिगडी सवारने वालो पुकार लो मुझे बेटा पुकारने वाला मामनी मामनी मुझे चोड़के मर जाना मैं मर जाओगी मुझे माप करतो अब ये भूल मुसे कभी नहीं होगी ऐसे नहीं मानो मानो मैं तुझे वो प्यार नहीं दे सके जो तेरी अपनी मान तुझे देती मामनी मैं सच कहती हूँ तेरे माब आपको ढूड़ने में मैंने कोई कसर नहीं रखी अगर वो मिल जाते तो तेरी खुशी के लिए मैं तुझे उनके हवाले कर देती जाहे तेरी जिदाए के दुख में पराण चले जाते ऐसा मत कहूं मामनी जिदाए की बात मत सोच तुमारी जालो के साओगन खांगट का सकता हूँ मामनी कि दुझे आपको तुमें में सजिदाने हिकस मामनी मामनी कि अ आपको आपको कंते की अापको की अपको अपको क्रिए अरे आप आपके लिए चाय लाई हूं लेकिन आप क्यों नहीं हैं? क्यों? क्या आप मेरी हाथ की चाय नहीं पीएंगे? जी नहीं मेरा मतलब ये काम नितायदार मामनी के जिम्मन था आज आप आज से ये काम अंटी ने मेरे जिम्मन कर दिया है सिर्फ आपके सारी जिम्मदारी उन्होंने मुझ पर सौंपती है मेरी सारी जिम्मदारी? हां हां लेकिन आज से आपको भी मेरी हर बात माननी होगी मानी येका ना? घुरगुर के क्या देख रही हैं? चाई तो पिली जी, ठंडी हुई जा रही है मीठी तो है ना I am ready अरे, तुम बैठे क्या सोच रहे हूँ Oof, मैं तुम्हारा क्या हिलाज करूँ चलो, उठो, उठो ना नहीं संधिया, आज रहने को फिर किसे दिन और क्यूं, आज क्यूं नहीं मामोनी मुझ से नाराज है मुझे देखते ही मुझ फिर लेती है पता नहीं क्यों वो तुम मुझ से नाराज है और मेरा खुस्सा तुम पर उता रही है मैं उनी मना लोगी, तुम चलो तो सही ओ आंटी, तुम अभी तक तयाद नहीं हुई मैं नहीं जाओंगी चलो, तुम्हें जरूर चलना होगा कितनी अच्छी नुमाइश लगी है, चलो ना, उठो ना कह दिया ना, एक बार मैं नहीं जाओंगी मामनी, चलो ना, क्या तुम मेरी बात नहीं मानोगी हाँ आँटी, चलो ना, लीज खामुखा सीन क्रियेट करने की कोई जरूरत नहीं सीन और बड़ी गाड़ी नहीं, छोटी गाड़ी लेकर जाना वाट हैपन टु यू, खड़े देख के रहे हो, जाओ तुम लोग, देखो देर हो रही है, जाओ यहाँ कहां ले आए हो ज़रा काम है, एक दोस्त गहर है, आओ मगर नुमाईश को देर हो रही है न, आप आईए तो सही मानो, हाँ चाची, हलो बचा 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 बचा, अरे आचा महाँ को खड़ी इधारा इधारा, ये बेख अपना मानो आया है कहो मानस्ता, कैसे रस्ता भूर पर बड़ी भूम हो, मास्तर देना आचाची, कैसे याद किया है? अरे छोड़े बिल्ली उल्ली, जा इनके लिए चाय बना के लिए, जा हाँ, चाची बैटा, एक जगा आशा के रिष्टे की बात्चीब चल रही है लगका पढ़ा निखा है, खुषूरत है, अशुषील है और फिर मांगी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक हजार रुपया है फिर शुपका मैं देर क्यों, तैयारी शुरू कर दीते अगर बैटा, और रुपढ़े के बात कैसा तैयारी शुरू कर दूगा रुपया मैं दे दूगा हाँ सम्या, शायद तुम्हारी पॉस्म मेरी चेक बुक रहा यह देखो तुम यह लो माजी, हाँ सारा भार माना जी तूठाए ऐसे शुपकाम मैं भी कुछ मदद करना चाहती हूँ आशा के पास गहनी तो नहीं होंगे नहीं बेटी, नहीं बेटी नहीं बेटी भगवान तुम्हे सुखी रख रहे बेटी बेटा मानो, जीवंस इस बारे में नहीं कहना नहीं तो वो मुझ पर नाराज होगा तुम ते जानते हो बेटा, मैं मा हूँ और जमान लड़की उकप से घर में बेटाया रभूगी लोग प्रक्रा की बाते करते हैं इसलिए बेटा, यह लो लो बेटी तेंकियो अशा नहीं नहीं इस वकी नहीं तुम्हारी शादी कर्द जी भर किता होगी ओफो, एक जीख साइन करने कर इतनी देश मेरी शादी के लिए जीजान से कोशिश कर रहे हैं को सकता है वो कामियापना हो और मेरी शादी भी ना हूँ बखबख ना करा मा, बोलने तो, मानव साहब हम करीब जरूर हैं लेकिन मैं नहीं जाती कि दूसरों के मदर से मेरे भाई का अपमान हूँ इतना गरम मिजाच चाची अपने पती के घर इसका गुजर केसे होगा वेता, तुम इसकी बातों पर ध्यान मत दो दसकत कर दो बर इतना घमन ये तुम्हे शोभा नहीं देता मानव साहब जरा आप अपनी तरफ तो देखिए क्या इतना घमन आपको शुभा देता है मैं कसम खाती हूँ कि जब तक अपने भाई का कर्स मैं पाई पाई नहीं चुका दूँगी मैं चैन के सांस नहीं लूँगी मदद करने आये थे और इस तरह जलील हो रहे हो अभी और जलील होने का इरादा है गया इतना क्या सोच रही हूँ बिल्कुल ठीक कहा है आसाने इतना घमन मुझे शुभा नहीं पर उसका नाम मत लो लेकिन उसने कितने साफ लफ़ों में मेरी गलती बयान करती है मैं अकसर ये क्यों भूल जाता हूँ कि मैं कौन हूँ मानो कभी कभी तुम अजीब साबरताव करते हो मेरी समझ में कुछ नहीं आता आज मुमाईश का प्रोग्राम भी चला गया और अब यहां उदास बैठे हो मुझे मालूम है आंटी की बातों से आज तुम्हें बहुत दुख पहुंचा है फूल जाओ सुनो आज तुम अपनी मा के बारे में कुछ बता ना मा के दुखों की कहानी सुना कर मैं किसी को दुखी खरना नहीं चाहता संधिया तरजब की बात है तुमने मेरे पिताजी के बारे में कभी कुछ नहीं पूछा आंटी से उनके बारे में जो कुछ भी सुना है, उसके आगे और कुछ सुनने की इच्छा नहीं रही सुनी सुनाई बात पर कभी यकीन नहीं करते संधिया, मेरे पिता, मेरे आदर्श है, वो तुम नहीं जानते हो, कलकत्य के मशूर इंडस्ट्रियलिस्ट उमाकान चटर जी है, बहुत ही दयालू है मेरा खाना ले आना, बहुत अच्छा साथ तुम्हारे चर्नो के सावगन खाकर कह सकता है मामनी, के दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हें मसजदा नहीं कर सकती बोई वै बोई थी एंक्यू सिगरेट जी नहीं सुक्रिया है विचे यंग मैं आप पीते तो हैं हाँ मगर बुजर्वों के सामने पीना मैं गुस्ता की समझता हूं वन्डरफुल भैया आप मुझे और उसे अलग लगे जैने के आजकल के नौजवान तो इस मामले में काफी आगे बर चुके हैं उन्हीं की जुबान में कहूं तो शायद आप बैकवर्ड हैं बैठे ना क्या नाम है आपका जी मेरा नाम मेरा नाम आमित रहे है आइस से नमस् आप हमारे कोलेज के गरीव विद्याष्यों की मदद करते हैं किस कॉलेज में परती है आप बैचे हैं ना ड़ metropolitan पहले है में हर बान करके मुझे तुम कहिए और मुझे भी ऐ throughout इसी बात है किस कॉलेज परती हो आशितोष कॉलेज माय अ तुम जी मैं मैं weed मैं आर्ट्स का स्टुरेंट हूं, और ये साइंस की. आर्ट्स और साइंस, बड़ा अच्छा मेल जुल है. यूझनो, मैं भी आर्ट्स का स्टुरेंट हूं. अच्छा. कहाणिया लिखा करता था. सबानः हो गया। बस अब सब जादे बागी है. आप कहानिय लिखते थे अगर सब खो गई एक हादसे में हादसा? कैसा हादसा? किसमत का देखो, देही भी कहा भैग गया ये बताओ, तुम लोग क्या खाओगे? शुक्रिया, हम लोग खा चुके हैं ने, ये कैसे हो सकता, पहली बार मिले हैं कमज-कम मुँ मिठा तो करना ही पड़ेगा अर्जुन, तो फर्स्ट क्लास पूडिंग सुना अर्जुन, दो प्लेट नहीं, तीन प्लेट अची बात है, तीन क्या सोच रहे हो? जी, आप आप शुरू कीजे ना? शुरू कीजे ना अची बात है तुम लोग कभी मेरा यहां आऊ ना? जरूर, एक दिन जरूर आएंगे पिताजी, तु देखने के बाद उनके नए जीवन के बारे में जानने की बहुत इच्छा हुई यंग मैं, शामती से तुम्हारे बारे में कई बार बाते हुई इसके मुँँ से तुम्हारी बहुत तारीफ सुनी थी और अगर सच कहूं, तो आज तुम से मिलकर मैं खुद भी बहुत इंप्रेस हुआ हूँ मैं चाहता हूँ, तुम बोस इंडस्ट्रीज जान कर ले, शामती कि यह ही इच्छा है क्यों वेटी, लेचन मैं ये काम ये काम सीखने में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी तुम्हारी एविज़पूरा भरोसा है, मैं हूँ, शामती है, तुम्हें सब काम समझा देंगे इसके इलावा इसमें मेरा पर्सनल इंटरेस्ट भी है पर्सनल इंटरेस्ट? मेरे पास तुम्हारे जैसा एक महनती और इमानदार आदमी हो, तुम्हे और क्या चाहिए? तुम्हारे रहने के लिए शामती ने इसी मंगले में इंतिदाम कर रखा है बेटे, इनी इनका कमरा दिखाओ विस्यों बेस्यों बेस्यों और नाइट यंग मैं गुट नाइट थैंको सर् आज कल आप इस तरह महनत कर रहे हैं और काम में लगे हुए हैं मैं हमेश आपको इसी तरह देखना चाहती थी आज मैं कितनी खुश हूँ कि पहली बार आपको देखते हैं मेरे मन में जो विचार उठे थे वो सब कितने सच साबित हुए मैंने मैंने आपके और अपने बारे में पिता जी को सब कुछ बता दिया है वो मान भी गये हैं शांति देवी आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया पता नहीं आपने मेरे बारे में क्या क्या सोचा होगा अगर मुझे आपसे कुछ कहना है मैं मेरी शादी हो चुकी है मेरा एक लड़का भी है आपकी शादी हो चुकी है आपका बेटा भी है कहां पहले तो कभी आपने बताया है कहां है आपकी पत्नी और आपका बेटा मालू में यकिन किजिए मुझे बिलकुल नहीं मालू मेरे गम के बोज को और बढ़ा कर मालूम वो कहा चले गए आपने उन्हें तलाश क्यों नहीं किया? उन्हें तलाश करने में कोई कसर नहीं छोड़ी. जगा जगा ढूड़ा, लेकिन लेकिन कहीं बताने चला? शानते रेवी, मैंने अन्जाने में ही आपको दुख पहुचा है. मुझे खलत मैं समझेगा. मेरा दुख क्या है आपके गम के सामने? यह तो कुछ भी नहीं. आपकी पत्मी और बेटे को ठुण निकालने की, अब मैं कोशिश करूँगी. बैठी, बैठी ना? अच्छा, अब वो कहा है? अपने पती और बच्चे के साथ सुखे जीवन विता रही है. कितनी महान है वो, ने आपकी अंधेरी जिंदीगी में उमीदों की जोच चलाई. बैठी वे, तुम्हारी वो संध्या बहुत अच्छी लड़ी है. उसे पहले दिन देखते ही मैं ताज्चु पे मढ़ गया था. जानते हो क्यों? क्यों? उसकी सूरत मेरी पत्मी से बहुत मिलती है. बहुत मिलती है. आप क्या सोच रहे हैं? अपने बेठे के बारे में सोच रहा हूं. पता नहीं वो कहा है. पता नहीं. वो है भी या नहीं? बाप के नाते मैं उसके लिए कुछ भी न कर सका. यह दुख यह जलन मुझे जिन्दी की भद तरपाती रहती. काश. काश मैं एक बार उसे सीने से लगाकर दिल की आग बुजा सकता. बापो की तड़क देखकर दिल चाहता था उनके गले लग जाओ. और कहे दू मैं हूँ आपका मानू. अगर मामुनी को दिये वे बचन ने, मेरे कदम रोब दिये. यह क्या? तो मचानक मुझे प्रणाम करने लग गये? देवी देवताओं को मैंने कभी नहीं देखा. आज एक इनसान के रूप में एक देवताओं देख रहा हूँ. आपको प्रणाम करने में मेरा पुन्या है. मुझे प्रणाम करने में तुम्हारा पुन्या है. अगर मैंने जीवन में कोई भी पुन कमाया है, तो उसे तुम पर निचावर करते हुए आशिरवाद देता हूँ. तुम महान बनो. जीवन में आने वाले हर तुफान को पुरुशाद से जीत लो. God bless you, my son. God bless you. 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 अमा कान जी, तुम्हारी बहुत परिफ कर रहे थे. अच्छा, क्या कह रहे थे मेरे बारे में? कह रहे थे, के तुम्हारी शकल, उनकी पत्मी से बहुत मिलती चलती है. आज तुमने मुझे इंसान के रूप में एक देवता से मिला दिया. देखा, मैंने तुम्हें कितने बड़े इंसान से मिलाया. अब तुम्हें भी मेरी एक बात माननी होगी. बोलो. गाउं से पिताजी का तार आया है, और उन्होंने हम दोनों को बुलाया है. नहीं, संधिया. इस वक्त तुम अके लिए चले जाओ. मैं कुछ उल्शान में पढ़ गया हूँ. नहीं, तुम्हें मेरे साथ चलना ही होगा. और तुम तो जानते हो. मैं तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रह सकती हूँ. फिर भी मुझसे अक्रे जाने को कहते हूँ. अब मैं अपने और तुम्हारे बारे में पिताजी को सब कुछ बता देना चाहती हूँ. कहां है तुम्हारा गाउं? राजगंज. राजगंज? चलो गिना. राजगंज? हां. राजगंज मैं जरूर चलूँगा. जरूर चलूँगा. यह अचानक हमारी साली साहबा पटना क्यों चली गई? जी. मालूम नहीं. खेर यह भी अच्छा हुआ. इस बहाने तुम्हे राजगंज आने का मौका तो मिला? आव बिए. चलो. क्या देख रहे हैं? चलो न. तुम्हेल्या का मुक्तो कुम्हें? तुम्हेल्या का मुक्तो. आर दोरूम्हें राजगा. तुम्हें रूमुदा RAW. आर अखनार सूम्हें, है कर दोरूम्हें बेंगा? कौन अरे तुम अभी तक सोय नहीं जी नीद नहीं आ रही थी बस यूँ टेल रहा था आपकी हवेली बहुत शांदार है शांदार थी नहीं मैंने बनवाई दरसल ये हवेली मैंने एक सर्फिरे जमिदार से खरीदी थी जो अपने ख्याली उसुलों को अपनाने में तबाव परबाद हो गया पता नहीं वो आप कहां गया मगर उसकी बीवी आज तक मेरी कर्दन पर सवार वो कहां रहती है इस्टेशन के करीब मेरे ही एक मकान में रहती है छे महीने से किराया नहीं दिया है मगर अकल वो ही कि वो ही है कहती है मैं ये जगा नहीं छोड़ूँगे जहां मैं दुलन बन के आई थी सिर्फ यही नहीं एक अनाज बच्चे को भी उसने पाल रख था है कौन है कुमति देवी यहां रहती है हां यहां रहती थी मगर आजकल वो बनारस गई हुई है जानते हो बनारस में कहा रहती है वो जी नहीं आप खड़े क्यों हैं अंदर आए न तुम मेरा एक काम करोगे मा के वापस आती ही तुम मुझे एक चिप्ठी लिखते न हां आप कौन है मैं भी तुम्हारे तरह मा का एक बेटा हूँ आप मानुदा है ना हां मैं मानुदा हूँ मा तो हर समय आपे की बाते किया करती है मा मुझे जयात किया करती है यह तुम्हारे पास रखो अच्छा हो मानुदा आपने जो पैसे दे दी अब मैं माकान का कराया और दवा के पैसे चुगा सुकूंगा किसकी दवात आपस मा की दवा मा की क्या हुआ मा को टीबी टीबी यह हवेली मैंने पच्चीस हजार में खरीदी थी और अब कलकत्य के एक कंपनी से चार लाख में बात पक्की हो गए मैं सोचता हूँ कि कलकत्य में एक शानदार मॉडरन बंगला खरीदी कहो यह कैसा रहा दाओ पच्चीस हजार से चार लाख बहुत अच्छा है अच्छा पिता जी आपने मानों के बारे में क्या सोचा लड़का अच्छा है और सबसे अच्छी बात यह है कि अनूपमा और सतीश की सारी दौलत का अकेला वारी से ये रिष्टा बहुत अच्छा रहेगा बाद में उनके माबाप और परीचे का सवाल तो नहीं उठाएंगे अरे पगली हमें उसके असली माबाप से क्या करना है उसके पास दौलत है यही उसका सबसे बड़ा परीचे वो है कहां मुझे दराव से कुछ बादचीत करना है गाव में कहीं घूनने चले के होंगे हैं वो बड़ी मनमोची अच्छा मैं भी बाहर हो आता हूँ तुम यह क्या कर रही हो चलो तुम भी चलो पेटा तुम इतनी सवेरे सवेरे कहां चले गए थे यूही घूनने चला गया था या बात है तुम्हारा चिरा उत्रा हुआ मालूम होता है अरे तुम्हे तो बुखार है मैं अभी डाक्टर को बुला के लाता हूँ नहीं संधिया पिता जी से कैबर डाक्टर को बुलाने की कोई जरूरत नहीं लेकिन क्यों मैं एक जरूरी काम से बाहर जा रहा हूं यह क्या कह रहे हो ऐसी हालत में मैं तुम्हें हरगी जाना ही है मुझे मालूम है तुम आंटी के पास पट्ना जा रही हो नहीं फिर कहां यह मैं नहीं बता सकता, और अगर बताए भी तो, तुम यकीन नहीं करोगी, बाद में तुम्हे सब कुछ बता दूँगा कुछ। के बाद वी सुनादकी के ओता है के बाद। मारे बड़ा जुटे झाला एक रसे करें अरे अमित बबु कैसे हैं आप नमस्ते आप जी वो तो भी लंडन से लॉटे वे नहीं लॉटे कब आएंगे उन्हें आने में देर हो सकती है कह गहे हैं वो आपके फंक्शन में नहीं आ सकी है यह ख़ब मैंने आपके कलब के में मोरों को दे दी है चाह तुम बड़े साफ के कमरे में जाओ और सब समान उठाड़ा अरे दादा भाबु तुम आगए है दीदी जी का है वो राजगंच में है दावा एक गलास पाने पिला दे ना हाँ चलो मा आ गई है मा मुनि कब आई है परसो मा मुनि मा मुनि ओट अर असस नंस नंस वो र्यू यू वो आयू वाट नंस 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 निताइदा ये सब कौन है और ये क्या है मामनी किदर है? ये सब क्या है निताइदा? तुम चुप कियो हो? मामनी किदर है? माँ.. माँ शायद साहब के कमरे में होगी मामनी? मामनी! सुन रहे हो न? वो इतना तु बदाश्ट नहीं कर सकता कि उसका कमरा किसी और को दे दिया जाहे अब तुम हो, कि दो लाक रुपए उसके नाम कर रहे हो, मैं पूछती इसकी जुरूरत क्या है, मैं ऐसा हर्गिस लाहोने तो हूँ अनू, मैंने जो कुछ भी किया है, खुब सोच भूच कर किया है वा, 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 पुर्बान जाओ आपकी सोच भूच पे, मैं उसे अच्छी तरह से जारती हूँ, वो सारी रखम पानी की तरह बहा देगा लेकिन मैं अपना फैसल नहीं बदल सकता मत बदलिये, मैं अच्छा की बानी हूँ, बानी मामनी रहने दो, रहने तो तुम ठीक तो हो ना? हाँ, ठीक हूँ अच्छा, तुम गवारों की तरही चिला क्यों रहे थे? वो मेरे मेमान है, और हिंदुस्तानी समझते हैं तुम समाल लिए यहां क्यों खड़े हो? रहेकिन मामनी तुम्ही बता दो नहीं कहारा क्या मेरे कुछ मालूम नहीं गर्गे मालिक से पूछो जाकर उन्ही की मर्दी चलती है यहां आओ बेते आओ गुस्सा की इस बात का? समझ में नहीं आता आज बात क्या है आपने इतने प्यार से कभी नहीं पुकारा घर में कदम रखते ही हर चीज बदली हुई नजर आई था जुब है मामनी इतनी नाराज है कि प्रणाम तक स्विकार नहीं किया और आप भी बदल से गए हैं शाहिद कुछ कहेंगे हाँ कहना तो कुछ चाहता हूँ इसलिए बुलाए हूँ सुटके से ही रहने दो साब मेरे कमरे पर रहेंगे उनके नहाने का बंदवस कर दो और खाना यही भेजो अच्छ अच्छ हाँ पहले नहाओ खाना खाओ फिर बाते होंगे नहीं पहले आप बताई यह आपका कहना चाहते हैं तुम बहुत जिद्दी हो मानौ यह दोश मेरा नहीं मेरे खुन का है तुम एक काम करो मानौ तुम अपनी बाकी पढ़ाई यूरोप जाकर पूरी करो यूरोप हाँ यूरोप क्या आप मुझे घर से निकल देना चाहते हैं यह तुम क्या कहते हो मैं चाहता हूँ तुम फॉरिन एजुकेशन पाकर एक बहुत कामयाब इंसान बनो क्या हिंदुस्तान में कामयाब इंसान नहीं बनते आप साफ साफ कहिए ना क्या कहना चाहते हैं यह आवाज सुन रहे हो हाँ शायद मामुनी के महमान का बच्चा है यह खुशकवरी तुमने सुनी नहीं रिष्टे में वो तुम्हारा भाई है भगवान ने मुझे इस उमर में एक बेटा दिया है मानब अपने बेटे मानुपमा सारी दुनिया को भूल गई है न वो कुछ समझना चाहती है अजाने इसका अंजाम क्या होगा अंजाम मेरा अंजाम नहीं मानब नहीं मैंने दो लाख रुपए तुम्हारे नाम कर दिये है यह देखो दान पत्र यह देखो दान पत्र मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान होगा अगर आप इसे फाट डाले अच्छा अब मैं चलता हो क्या यहां से चले जाने का फैसला और अब तो मैरे कोई जरूती नहीं रही यह तुम क्या कह रहे हो मानब बारास साल के बाल तुमने यह मैसूसकिय और बारास साल के अर्से में लेने कप सोचा था कि एक छोटे भाई के लिए, मेरी दुनिया ही बदल जाएगी लेकिन तुम जाओगे कहा? मैं जिस रास्ते पर भटकती हुई मेरी माँ यहां आये थी उसी रास्ते पर इतनी बड़ी दुनिया में मुझे एक छोटी सी जगा मिल जाया आज मुझे यही आशुआ दीजिये मेरी जिन्देगे में मेरे पिताजी के बाद आप यह जिन पर मेरी शत्ता है What do you want? I am sorry sister आपकी बड़ी महरबानी होगी अगर आप मुझे माफ करते है आज मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है Good bye my sweet brother, good bye Take away the child nurse You have no sense of time इसके दूद का वक्त हो गया जा दूद पिलाओ और तो कुछ नहीं मामुली जरा देख रहा था अपने छोटे भाई को बहुत खुबसूरत है अच्छा मैं चलू तुझे जाने के लिए तो किसी नहीं कहा आज का ये जाना मेरे तक्दीर में बहुत पहले से लिखा था तुम्हारी इस बेटी के नसी बहुत बुरे है मामुली बहुत बुरे मानो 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 जाज़ बबू मानो जाज़ बबू सुनो मानो जाज़ बबू निता ही मानो तो मैं कोई ऐसी बात नहीं कही गए कि प्रोसा हुआ खाना छोड़ दो इतने दिन तो तुम्हारे दिया ही खाया है लेकिन आज आज मेरा जमीर दवारा नहीं करता कि मैं यहां खाऊ बारा बरसों में अपने लिए भगवार के सामने कभी सर्फ नहीं चुकाया मैंने तो तुम्ही तेरी मालिया था मैंने एक काच का स्वर्ख बनाया था मामनी एक काच का स्वर्ख जो ढोटकर चूर चूर हो गया जाने से पहले एक आखरी बार परणाम करने काथिकार दे दो मामनी बी प्रेक्टिकल मानो, ट्राइटो बी प्रेक्टिकल, दुनियादारी सिखो तुम्हारी इस प्रेक्टिकल संसार में मुझ जैसे एक ना समझ रह भी चाहे तो क्या अगर आश्रवाद नहीं दे सकती हो, तो बद्वा ये देना लेकिन अगर कभी सुनो कि मेरी मौत हो गई है, मैं मर गया हूँ तो जरा सर रो लेना मामनी, तो आसु बहा लेना तो आसु बहा लेना तो आसु बहा लेना तो आसु बहा लेना दादा बाभू, दादा बाभू, दादा बाभू हजारों मील लंबे रास्ते तुझ को बुलाते यहाँ दुख्डे सहने के वास्ते तुझ को बुलाते है कौन सवो इनसान यहाँ पर जिसने दुख ना जेला तेरा मेला पीछे जूता राही चल रखेला तेरा मेला पीछे जूता राही चल रखेला तेरा कोई साथ ना दे तो तु खुद से प्रीट जोड़ ले विछोना धर्टी को करके परे आकाश ओढ़ ले यहाँ पूरा खैल अभी जीवन का तुने कहा है किला चल अकिला चल अकिला चल अकिला तेरा मिला पीछे जूता राली चल अकिला चल अकिला चल अकिला चल अकिला तेरा मिला पीछे जूता राधी चल अकिला मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती थी मैं आंटी से जाकर जरूर पुछूँगी कि उन्हें में तुम्हारे साथ ऐसा सख बरता क्यूं किया नहीं संद्या जब मैंने बदमस्जीदी कोई अपना नसीमान लिया तिल मामन ये रंकल से कहने का सवाली नहीं उड़ता है बहुत बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हो लेकन हो तो अनात अनुपमा ने सहारा दिया उसके तुकड़ों पर पल कर तुम इतने बड़े हुए बड़े घरों के तुकड़े तो बंजे से खा लिये लेकन बड़े घरों के तहजीब में नहीं आई आंदा बड़ी-बड़ी बाते करने से पहले अपना असली परीचे क्या है ये सोच लिया करो पीता जिन मैं तुमसे क्या कहूँ ऐसे यतीम को घर में लाई हो कि शर्म से करतन चुक गई है जिसे यतीम के वज़े से आपती करतन चुक गई है वो यतीम आच जा रहा है ताकि आपकी जुकिवी करतन फिर से तन जाए सुन लिया बेटी मा तु कहा जा रहे मानो तुम्हे मुरी ख़दा समझा मानो अरे आशा मानोगा को अंदर लाओ ना चलो जब दुनिया में मेरा कोई सहारा ना रहा तो किसमत मुझे आशा के दरवाजे पर खेंश ले गई वो आशा जिसकी खुदारी में एक दिम मुझ से मदद लेने से इंकार कर दिया था इतना घमंड ये तुम्हे शुभा नहीं देता मानव सहाब जरा आप अपनी तरफ तो देखिए क्या इतना घमंड आपको शुभा देता है आओ अरे ये क्या मैंने तुम्हारी मंगल काम ना करकी ये सांच कातीब चलाया और तुम रोती है छी ऐसा आशुभ होता है भाया मानव था आशा मानव बेचा बेचा मानाओ निताइदा अरे आशा मानव था देखो निताइदा और बड़े भाया आए है निताइदा आओ बैठो निताइदा ये लोग ये तुम्हारी चेथिया ये आज क्या दिन है आज आज सुम्हा तीन दिन बीत का है मुझे अज रात की गाड़ी से ही जाना होगा क्या हुआ? कहा जाओगे मुझे अपनी मा का खत मिला है आशा अपनी मा का खत मा मा मेरा मानौ मेरा मानौ मेरा मानौ अरे ये क्या हालत ना रखी तेरी मामो नी ठीक है ना हाँ वसब ठीक है बेटे पेटे पेटे अँखों में आशो क्या हुआ क्या हुआ क्या क्या मेरा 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 तेरे जोर कर कहीं नहीं जाओगी, कहीं नहीं जाओगी कर लिए तेरे पापू को ठूंडा करती थी और स्री ने पे बत्तर रख कर भगवान से तेरी भलाई के लिए रातना किया करती थी तुझे देखने के लिए छुप छुप कर तेरी मामुनी के यहां जाया करती थी तर लगता था कहीं तेरा सामना नहों जाए फिर मेरी तव्यत खराब हो गई और मैं काउं चेली आई मगर माना तुम उचे ले कहां जा रहा है रे हम कलकट तो जा रहे है मा मुझे बहुत पुरी भीमारी है रहे बहुत पुरी सब ठीक हो जाएगा मा अब हमारे संसार में कोई दुख न रहेगा कितना बड़ा मकान मकान ? किसका मकान ? मेरे बापू का मकान जानती हूं मा, मुझे बापू मिल गया है क्या ? चाह कहा प्रश्च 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 प्रश् वो तो आज भी यह जानते मा कि तुम कहा हो क्योंके मैंने भी अपना पड़िचे नहीं दिया यह क्या कह रहा है तो? हा मा, मैंने मा मुनी को वचन दिया था कि तुम और बापो अगर मुझे मिल भी गय तो मैं अपना अस्री पड़िचे नहीं दूंगा मगर आज उन्हों ने वो बंदन तोड़कर मुझे उस बचन से मुक्ति दे दिये अब मैं तुमारा हाथ पकड़कर बापों के सामने जाकर कहूंगा आपने पैचाना हमें मा एक नई दुनिया होगी हमारी एक नई जिन्दगी इंसार मा एक नहा संसार हाँ, मानू 12 साल पहले कख वाया हूँ हमारे संसार तर से आवाद हो जाएगा मैं संदग बहुरानी बना कि लावजी हमारा खरवर बन जाएगा चरक मा! क्या हो मा? मा क्या हो तुम्हे? मा! मा! यह तुम्हे क्या हो गया, मा? मा! मा! horribly क्या वाख़ए मेरे मानु के नहीं से लगशा बैटी मेरे कलेजिसे लगज़ा बेटे Allah! Ones एगे न... ...Muce, Muce! अपकर रे! नजए करियो मा? आजए करियो मा? मा! मा! पाँ! मा! अबाफ बाफ बाफ बत्याफ! अबाफ बत्याफ बत्याफ बत्याफ! तू ही मेरे दिन का सूरज तू ही मेरी रात का जंदा एक दिन तो देगा तू ही मेरे अंत समय में कनदा मेरा देखके उजड़ा जीवन तू आज दुखी मत हो मैं तो काटों में रह लूँगे जां तू फुलों पर सो अपनी मा की एक समत पर हसने की ये दिन है तेरे रोने के लिए तो बेटा जनमी है जगत में माता मेरे लाल ये आंसु दे दे अपनी दुख्या मा को मैं तो काटों में रह लूँगे जां तू फुलों पर सो अपनी मा की एक समत पर मेरे बेटे तू मत रो मैं तो काटों में रह लूँगे जां तू फुलों पर सो मानता इस तरह हार मान देने से क्या मा की आत्मा को शांती मिल सकीगी शांती इतनी बड़ी दुनिया में मैंने और कुछ नहीं चाहा सिर्फ अपने दुनिया मा के साथ जीवन बिताने चाहा इसमें क्या दोड़ता मेरा मा को मुझसे क्यों चीन लिया गया, क्यों चीन लिया गया, क्यों चीन लिया पीटा, क्या समझ रखाय तुम तुम जाना चाहो तो और मैं जाने तुम जाने तुम मानुदा, तुम्हे समुझना होगा, तुम्हे हिम्मत से काम देना होगा, आओ जानते हो, अभी थोड़ी दिर पहले, तुम्हेरे सभी साथ ही यहां बैठे, तुम्हारी राह देख रहे थी मैंनों उन्हे वचन दिया है, कि तुम काओगे मैं काओंगा? हाँ, तुम काओगे, इस ही हालत में काओगे यह आचान ही, मैं देही कह सकूँगा मैं काओगे झाल झाल कर दो कर दो कर दो मेरे पास है आर ना कुछ लोगो बस आँख में आशू लाया हूँ में पता के बिना अपनी माता की चिता जला कर आया हूँ ज्वाला से घिरी जब मेरी मां भगवान के घर को जाती थी अब तडप तडप आत्मा उसकी बेटा बेटा चिलाती थी बेटा बेटा चिलाती थी किसी से अब मेरा रिष्टा न कोई नाता है किसी से अब मेरा रिष्टा न कोई नाता है अब तो शंशान की माटी ही मेरी माता है किसी से अब मेरा रिष्टा न कोई नाता है अब तो शंशान की माटी ही मेरी माता है सुने वालो सुनो कहानी मेरी हो गई खत्म जिन्दगानी मेरी धूल मर घट कि लेके हाथों में अब तो बैठा हूँ मैं गनाथों में धूल मर घट कि लेके हाथों में अब तो बैठा हूँ मैं गनाथों में हाए माता को मैं बचा न सका अपने बापू से मैं मिला न सका हाए माता को मैं बचा न सका अपने बापू से मैं मिला न सका उसकी अर्थी भी वो उठा न सके उसकी अर्थी भी वो उठा न सके समय ने क्या ये दिन दिखाया मुझे कैसी मन्जिल पे वक्त लाया मुझे एक तरफ है मेरे अंजान पिता एक तरफ जल गई माता की चिता एक तरफ है मेरे अंजान पिता एक तरफ जल गई माता की चिता अच्छा हाता जो मैं भी मर जाता इस दुखी जिन्दगी से तर जाता अच्छा हाता जो मैं भी मर जाता इस दुखी जिन्दगी से तर जाता मेरी माँ चल दी योर में जिन्दा हूँ मैं ऐसी बात पे शर मिन्दा हूँ ऐ मेरी मौत बुला ले मुझे को आज बाहों में उठा ले मुझे को ऐ मेरी मौत बुला ले मुझे को आज बाहों में उठा ले मुझे को मौत बुला ले मौत बुला ले मुझे को अगता है जीवन के दुखों की अव्यक्त वेदना से आज इसके आवाज रुके ही है इसके तूटे हुए दिल के सुर और मेरे जीवन क्यान कहे बोलों को ले कर आज आज मैं काऊंगा इसका अधूरा गीत अब मैं पूरा करूंगा अपनी माता के दुलारे बच्चे तुझ भी कुर्बान मैं प्यारे बच्चे तिरे आशू मैं सहे नहीं सकता ऐसा क्यूं है मैं कहे नहीं सकता तिरे आशू मैं सहे नहीं सकता ऐसा क्यूं है मैं कहे नहीं सकता आज मेरे पास चुप क्यूं बैठा है आज से तू ही मेरा बेटा है हाँ मेरे पास चुप क्यों बैठा है आज से तू ही मेरा बेटा है तू मुझे लग रहा है अपना सा मेरा खोया हुआ एक सपना सा मेरे हाथों में देदे हाथ अपना जिन्दगी भर रहेगा साथ अपना अकेला रो नहीं वेराने में कोई तेरा भी है जमाने में ये मत समझ के किसी से न तेरा नाता है अब तो इस देश की माटी ही तेरी माता है भूल दीती हुई कहानी को युना बरबाद कर जवानी को जिन्दगी दाता का पहसान समझ इसे भगवान का वरदान समझ तुझे जीवन यहां जीना होगा हर आसु यहां पीना होगा अपनी बिगडी को तू बना बच्चे एक दुनिया नहीं बसा बच्चे अपनी बिगडी को तू बना बच्चे एक दुनिया नहीं बसा बच्चे अपनी तिसमत तू जगा सकता है आग पानी में लगा सकता है जिन्दगी युन न डुबो आहों में आजा अब मेरी खुली बाहों में तेरे जीवन में यही होना था किसी को पाके तुझे खोना था जाने वाला तो कभी लोट के ना आता है अब तो इस देश की माटी ही तेरी माता है अब तो इस देश की माटी ही तेरी माता है अब तो इस देश की माटी ही तेरी माता है अब तो इस देश की माटी ही तेरी माता है अब तो इस देश की माती ही तेरी माता है जो पागलों की तरह बारा साल तक तुझे धूरते रहे उन्हें छोड़कर जा रहा है जा जा उनसे कह दे कि मैं हूँ आपका माटू है मैं उनसे कहना सका मिसेश सेम कहना सका मैं आपका मानू हूँ बारा साल से मा को पाने के लिए जो आज भी ऐस लगाए बेटे है उनसे मैं कहन सका कि आप की सुमते का चिता में अपने हाथों से जलाकर आया हूँ क्योंकि यह सरमा वो बर्दास नहीं कर पाते है मैंने चहाता पिताजी के तरह अपना जृर्बागय को जित लग से किसे कि भी थी नहीं करपाया मिसिस सेंड मैं हर तरह ըाकामयाब रहा तो क Probleme नाकामियोń को इन बोतलों में डुबा सकोगे मानूग मैंकिसी काबिल नहीं रहा मैं कुछ नहीं कर सकता मिसइस सेंड कौन कहथा तुम कुछ नहीं कर सकती जीवन के इस अंधकार में तुम्हें अपने लिए नय प्रभात खोजना होगा और तुम्हारे जीवन का वो नय प्रभात हम सब के जीवन को रोशन कर देगा, सब के जीवन को तुम तो कभी हारी नहीं सकती मैं मिसे सेंग हाँ मानब तुम जीवगी अपने पिता के आदुष्षों के लिए और तुम जीओगी माव की पवित्रा आत्मा की शांती के लिए मानब चीदा जाता हो तुम जीओगी जीओगी मानव, अब तुम अपने असली बंचय के साथ सब के सामने जाकर शान से खड़े होगी पर संधा से कहोगे, कहोगे कि इससे कहेंगे मिसिस सेंग, अब जादा को संधा मिलेगी क्यों? पर सुंस की शादी है, संधा जबरतस्ती किसी और के बनाती जाएगी नहीं, ऐसा हरकिस नहीं हो सकता, जैसे भी हो, जैसे भी हो ये शादी रुकानी होगी अलो, आप अमित और संधा को जानते हैं न? बहुत अच्छी तरह, मगर आप उन्हें कैसे जानती हैं? ये मैं आपको बार में बताऊँगी, उनकी जिन्देगी में एक खतरनाक मोर आ गया है खतरनाक मोर? और उसके लिए आपकी मदद की जरूरत है फर्माईगे, क्या कटना है? राजगंद की हवेली, अब आपकी मिलकियत है न? जहाँ? और किसी वक्त प्यू जवेली का कबजा भी ले सकते है न? एशक, मगर बाब क्या है? मैं राजगंद जाकर आपको सब समझाऊँगी आप कल शाम तक राजगंद पहुँच जाएए ज़रूर पहुँच जाऊँगा तेड़े आसू मेरा फैसला नहीं बदल सकते मैं बेगा हूँच नहीं जो एक अनाद के साथ तेरी शादी कर दू जिसका नो कोई पता है न ठकाना ये शादी मैंने खुद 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 समझ करकी है और यही मेरा फैसला है कि ये शादी हो कर रही अब जल्दी से मीचे जली नाइब जी ख़मराईव आपको ढूण रहे है क्यों उन पर कॉमसी वीवार गिरपली सब के सब मिकम में है अब तू रोना धोना पनका वोई बदाव समझ रखा है खर बेशादी है और कहते घर खाली करना पड़ेगा मैं भी तो देखो कौन पर नमस्ते जी कहा है आपके मालिक उस दिन आपके हाद में भी कोट का ओर्डर था कौम मुझे पहचान लेना आपके लिए लाजम था उसमाकान चैटे जी को भूल कर जिसके बारे में जूट या फाए पहला कर उसे पेज़द करना चाहता आप कहना सिर्फ इतना किसी वक्त ये हवेली खाली करने पड़ेगी ये नामुम्किन है अभी नौबजे मेरी बेटी की शादी का महूरत बारात आ चुकी है मेमान आ गया है मैं किसी भी हालत में मकान खाली नहीं कर सकता है आपने भी तो मुझे पूजा धूरी छोड़कर यहां से न किसी और से प्रेम करते हैं किसी को मनी मन में अपने अपने जीवन में शरिफ एक ही की होके रहे इसका मतलब है किसी और से प्रेम करते हैं अपने जीवन साथे मान चुकी है इलाल जान बूज कर तीन तीन जिंदिगया बर्माद करने का तुम्हें कोई हक नहीं पुरायनी दुश्मनी का बदला आप मेरी बेटी पर कलब जगा कर लेना चाहते हैं तो क्या यह शादी संध्यावेटी की रजामंदी से हो रही है तो दोका देकर अपनी खेली खिलाई बेटी को हमारे कले में पालने की काथ में दे लेकिन हम भी बदला ले सकते हैं अरे लागनी सभी साथ भी बेटी को हम उसे बहुत एंबंदी बना कर ले जाएगे अच्छी बाद देख लेंगे जाएगा अच्छी बाद देख लेंगे जाएगा अच्छी बाद देख लेंगे अरे जाएगा तुम्हारे यह से बहुत लेके आपने गावालों के सामने जो हमारी बेज़ती की है उसकी पाइपाई चिपालेगे अब जिंदगी पर अपनी लागी बेकी को गले से लगा कि रखना अब हम देखेंगे तुम उसकी शादी कैस अच्छी बेज़ती का बत्या इसा लूगा कि तुम जिन्दगी पर याद रखोगे अपने घर में तो कुटा भी शेर होता है चुपे ज़ाओ जाओ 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 ये सब क्या होगी है अब तो आपके सीने की आग बुच गई मैं समाज को क्या बू दिखा हूँगा अब मेरी बेटी को कौन अपना है का आपकी बेटी पहली किसी की हो चुकी है कर पहल दो कि जाओ लोद कर दो किसमें लगाई है अरे अंतामा देभी अंतर है गई मामनी कर तकी जफर घ Covid अहुँ अधर थाँ पुब कर फ़्ह, कर फ़्ह कर दो हो ख़ख Candice कर दोखन ऑो कर दो बाम questa उब reckless तक मनी कर दो ऌतर है नदिए्चर आए जड़े Shayna वे प्रेजिक वचलो वें वे बेप्णिक वेडिक वेडना! ... ... ... तो मेरी लखिस भडैली में चलते उसराइख हो जाएगी वए बढ़ा है! दारणी को इसे जिक्तरने माले की हम तरे ख़ी दिखकरने माले कि zarimे हम तरे कि वहुत रखक्तिनी बॉक जाओ! रुक जाओ! अरुषिया नहीं रुक जाओ! आई पिरनाजिए निरावाजियां से नहीं जा सकते हैं यह हमारी इस तक दुर्बरादी किसमाने जो हम रोगेगा हम सर्चार समादाने कोश्ट करो जहां गर किसी के खुण की एक खुण भिगरी याद लखी आप सबसके समेदार होंगे पर हम याद की नदिया बहा देंगे हाँ हाँ सारे फशाद की जर्ट तुम हो पहले तुम्हारी मरमत चलनी पड़ेगी तुम्होंने मेरे वार्टर अपनी मौत उपका रहा है आज मेरे आज चे कोई नहीं बढ़ चक्ता कुम्होंने कि चुम्होंन थाज पारा ह। कुम्होंने कि तुम्होंने के बचना प्पका रहा है पाँ कर दो कर दो मों सार्व और समय हम अस्ते हम कर दो कर दो मैं 5 हुँ मज देखता हूँ मेरा ख्कोया हुआ आपका बताने सकता कि इसने यहां कितनी बडी जगा बना ली है मगर आप नहीं जानते आप इसे नखिम चांगे कॉन है यह hogyan Islamapake हां संबन्द नम्हों करки कि अंधम का Framagta यह है आपका बननसीब बेटा मान मान मानौ मेरा मानुख? आपकू मापकू मेरा मानुख बापकू मगत मानुख क्या उस दिन का दीट? क्या सुमाती? मापकू मैं माँ को नहीं बचलनका नहीं वो बहर बहर आप से शमा मांग रही थी बापकू रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, चल जाने दो इस हवेली को यह आप क्या कह रहे है लगा? ठीक कह रहा हूँ, सुंदलाल, काओ के अंगिनत लोगों का खून चूज कर, घुरूर से सर उचा कि यह खड़ा था, यह पाप का महल, इसे मिट जाने दो, मिट जाने दो, मिट जाने दो Mrs. J нас, इस हवेली की एक-एक यीट में समाई हुई है मीरी खोई हुई सुमथी की सिकती हुई आवास सुमथी, तुहारी जिंदेगी मैं, तुहारी जिंदेगी में तुम मैं खुशी का एक फूल भी न खिला सका लेकिन आज, आज मैं तुम्हारे खोए हुए संसार को आशों की डोर में तिरों पर लाया हूँ मैंने ये भेच स्विकार करो, स्विकार कर समधी, स्विकार करो आज के दिन आप इस तरह दुखी मत हुए, देखी, आशिरवाद नहीं देंगे अपने मानवार संध्य को आशिरवाद जी जी आशिरवाद तो हम दोनों को मिल कर देना चाहिए था समधी दोनों को मिल कर देना चाहिए था लेकिन आज, आज तो मुझे छोबकर बहुत दूर चली गई हूँ बहुत दूर चली गई हूँ देखो सुमधी, देखो, तुम्हारे घर बहु आई है, बहु, आज, आज अपने मानो, आरुप के संधा को आशिर बाद दो, आशिर बाद दो सुमधी, आशिर बाद दो अपनी मा की किसमत पर, मेरे बेते तू मत रो, मैं तो काटो में जिलूगे जा, तू फूलों पर सू, अपनी मा की किसमत पर किसमत परो